Hello दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि Magnus Carlsen जो है वो क्लासिकल गेम में लास्ट 21 गेम से जो है विन नहीं कर पाए थे और उन्होंने ड्रॉ के मामले में तो अनिश गिरी का रिकॉर्ड भी ब्रेक कर दिया था जब उन्होंने 21st जो है गेम ड्रॉ की थी। सो उन्होंने ये जो है ड्राइंग स्ट्रीक आज उन्होंने ब्रेक कर दिया और उनका गेम था वैन फोरेस्ट के सामने, जहां पे उन्होंने ब्लैक पीसेस के साथ एक बेहतरीन विन दर्ज की। और by the way Tata Steel Chess Masters में अभी पोजीशन ये है कि इयान नेपो जो है 3.5 पॉइंट्स के साथ, डिंग लिरेन 3.5 पॉइंट्स के साथ, दोनों जो है वो जॉइंट लीडर है। और उसके बाद 3 पॉइंट्स में जो है चार प्लेयर है, Magnus Carlsen, विदित संतोष गुजराती जो कि आजकल काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, अनिश गिरी एंड विश्वनाथन आनंद। सो आइए शुरू करते हैं गेम, जहाँ पे कार्लसन के ब्लैक पीसेस थे और यहाँ पे वैन फॉरेस्ट ने गेम की शुरुआत की E4 से और यहाँ पे कार्लसन ने खेला C5, Sicilian defence, knight to F3, knight to C6। और ये दोस्तों ये लाइन जो है हमने काफ़ी डिस्कस भी की है जब मैंने जो है फेबी वर्सेस कार्लसन की वर्ल्ड चैंपियनशिप मैच जो है वो एनालिसिस की थी तब। यहाँ पे अब है D4, C captures D4, knight captures D4, knight to F6, E4 पे अटैक है, सो नाइट टू C3 और अब जो है E5, जहाँ पे knight D to B5 और अब जो है white simply knight to D6 खेलना चाहता है, जहाँ पे bishop capture D6 and queen capture D6 के बाद जो वाइट है उसको 2 बिशप एडवांटेज मिल जाता है। सो यहाँ पे D6 और अब इस पोजीशन में नॉर्मली आप जो है बिशप टू G5 खेलते हो जो कि काफ़ी पॉपुलर है और मेन लाइन है। बट यहाँ पे वर्ल्ड चैंपियनशिप में जो हुआ उसमें क्या हुआ, D6 के बाद फेबी जो है वो नाइट टू D5 के लिए गए और तब से ये मूव जो है वो काफ़ी पॉपुलर हो चुकी है। और यहाँ पे अब वाइट की थ्रेट है नाइट टू C7 की, जिसमें सिंपली रुक और किंग दोनों पे फोर्क होगा। सो इसीलिए नाइट कैप्चर्स D5, जहाँ पे पॉन कैप्चर्स और D5 और अब आया नाइट टू E7 और इस पोजीशन में खेला गया C4, knight to G6 और अब क्वीन टू A4। सो यहाँ पे मेरी जो थ्रेट है वो माइट भी मैं नाइट C2 खेल सकता हूँ डिस्कवर चेक, या फिर नाइट कैप्चर्स ऑन D6 और ये दोनों जो है डबल चेक होंगे और जिसमें नाइट टू C7 में तो मुझे जो है रुक ऑन A8 भी विन में कर सकता हूँ। सो अब आया बिशप टू D7। सो अब दोस्तों क्या होता है कि knight capture D6 then bishop capture D6 और knight to C7 then queen capture C7। So basically discover check जो है वो नहीं होगा, यहाँ पे सिंगल चेक ही होगा। सो अब क्वीन टू B4, क्योंकि इस पोजीशन में देखा जाए तो ब्लैक जो है सिंपली A6 खेल के ये नाइट जो है विन करना चाहेगा। सो यहाँ पे अब आया queen to B4। So again मेरी यहाँ पे थ्रेट है कि मैं जो है नाइट कैप्चर्स ऑन D6 खेलना चाहूँगा और अब आया क्वीन टू B8, D6 square को जो है प्रोटेक्ट किया और इस केस में क्वीन टू B4 के बाद आप जो है अगर बिशप कहीं पे मूव करते हो then वापस जो है क्वीन टू A4 जाएगा और वो जो है रिपीट होता रहेगा। सो इसीलिए Magnus Carlsen ने यहाँ पे खेला क्वीन टू B8 और अब आया H4। So planning ये है कि H5 का जहाँ पे ब्लैक के पीसेस जो है वो काफ़ी पैसिव हो जाएगी। यहाँ पे मैं आपको एक सिंपल लाइन दिखाता हूँ। से हम बिशप टू E7 खेलते हैं then H5 और आपको नाइट जो है वो F8 पे ले जानी पड़ेगी। अगर आप नाइट F4 पे ले जाते हो then G3 और ये नाइट जो है वो ट्रैप हो जाएगी। सो इसीलिए H5 then night जो है उसको F8 ले जाना पड़ेगा, जिस केस में व्हाइट जो है आगे चल के H6 भी खेल सकता है और जहाँ पे G6 खेलना पड़ेगा। आप खुद देख लो कि ब्लैक के पीसेस जो है वो कितने पैसिव है, राइट। इसीलिए H4 के बाद Magnus Carlsen ने जो है H5 को स्टॉप किया विद this H5 move और अब आया bishop to E3, A6 knight पे अटैक है, सो नाइट गई C3 पे, जहाँ पे अब आया F5। हालांकि इसकी प्रीवियस जो गेम थी जहाँ पे फेबी वर्सेस कार्लसन की गेम, वहाँ पे नाइट C3 के बाद जो मैग्नस है उन्होंने F5 भी ट्राई किया था। उसके बाद कुछ गेम इस तरह से कंटिन्यू हुई थी, क्वीन टू B3, A4 और अब जो है क्वीन टू D1, जहाँ पे बिशप टू E7, G3 और अब जो है क्वीन टू C8। जिस केस में ऐसा लग रहा था कि मैग्नस जो है वो शायद अपनी ओपनिंग प्रिपरेशन से जो है इतना हैप्पी नहीं थे, सो इसलिए उन्होंने इसमें थोड़ा चेंज किया। नाइट C3 के बाद उन्होंने खेला F5 और यहाँ पे पॉन चेन है वही इशारा करती है कि जो ब्लैक है वो किंग साइड खेलेगा, जबकि वाइट जो है उसका पॉन D5 पे होने की वजह से क्या हो रहा है दोस्तों कि उसको जो है क्वीन साइड स्पेस एडवांटेज है, सो वो उस साइड खेलेगा। और दोस्तों मैं जो भी आपको जनरल बात बोल रहा हूँ, 2000 जनरल, मतलब ऐसा नहीं है कि आप जो है हर एक पोजीशन पे वो सेम चीज़ इंप्लीमेंट कर पाओ, बट ये जो है जस्ट आपको बेसिक आइडिया देता है कि आपको किस तरह से जो है प्लानिंग करने चाहिए, राइट। अदरवाइज इसको जो है पोजीशन के हिसाब से आपको मोल्ड करना चाहिए, कुछ चेंज करना चाहिए। तो अब जो इस पोजीशन में वाइट ने खेला लॉन्ग साइड कैसल और देखिए दोस्तों यहाँ पे अब जो है थोड़ा चेंज हो चुका है ऑलरेडी। अब यहाँ पे वाइट के लिए अच्छा है कि वो एक्चुअली किंग साइड खेल के जो है कुछ पॉन ब्रेक्स अचीव करना चाहिए अगर ब्लैक का किंग जो है वो किंग साइड रहता है, और दूसरी ओर ब्लैक अगर जो है किंग साइड कैसल करता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अभी क्वीन साइड करके कुछ जो है यहाँ पे पॉन ब्रेक अचीव करके वाइट के किंग के अगेंस्ट जो है कुछ लाइंस ओपन करे अगर इनकेस पॉसिबल है तो। और अब आया बिशप टू E7, G3, ताकि जो है H4 pawn पे अटैक था, और इस पोजीशन में बिशप टू E7 के बाद आप जो है पॉन सेक्रीफाइस करके भी खेल सकते हो, लाइक किंग टू B1, जिस केस में से नाइट कैप्चर H4। But अब जो है यहाँ पे वाइट को इनिशिएटिव रहता है विथ F4, जहाँ पे ऐसे E4 knight to A4, सो अभी मेरी थ्रेट है नाइट टू B6 की, सो इसीलिए bishop capture A4 force, queen capture A4 और अब किंग टू F8 के बाद आप देख रहे हो कि ब्लैक का किंग जो है वो अभी कैसल नहीं कर सकता है और अभी उसको रुक कनेक्ट करने में दिक्कत आएगी। क्वीन जो है B8 पे थोड़ी पैसिव है, सो हम यहाँ पे ये कंक्लूड कर सकते हैं कि एक पॉन के बदले में जो है वाइट के पास एक्टिविटी काफ़ी अच्छी रहेगी। सो दोस्तों गेम में क्या हुआ, बिशप टू E7 के बाद एक्चुअली वाइट ने G3 खेला और वो जो है पॉन सेक्रीफाइस नहीं दिया। और अब आया शॉर्ट कैसल, और इस शॉर्ट कैसल की वजह से क्या हुआ दोस्तों, h5 pawn जो है वो काफ़ी वीक हो गया और यहाँ पे मैग्नस का प्लान जो है वो उस पॉन को सेक्रीफाइस करना है। और अब आया बिशप टू E2, और दोस्तों यहाँ पे h5 pawn पे अटैक है और अगर आप उस पॉन को से a4 खेल के बाद में बिशप टू g4 खेल के सेव करने की ट्राई करते हो then उस चीज़ में जो है वो ब्लैक की पोजीशन काफ़ी वीक हो जाएगी। मैं यहाँ पे आपको एक सिंपल लाइन दिखा सकता हूँ, सर बिशप टू b6। सो अभी जो है ये बिशप जो है फिजिकली b7 pawn को ब्लॉक करता है और उसकी वजह से रुक और क्वीन की एक्टिविटी जो है वो लिमिट करता है। और अब से बिशप टू g4 आपने पॉन सेव किया, बट अब bishop capture g4, h capture g4 और h5। और देखिए नाइट के पास जो है h8 एक ही जगह है, सो नाइट h8 और अब pawn captures pawn, pawn captures और उसके बाद h6। सो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों कि वाइट जो है वो ब्लैक के किंग के अगेंस्ट जो है लाइन ओपन करने में कामयाब हो गया। और अभी पॉइंट ये है कि दूसरा रुक मेरा g1 पे आ रहा है एंड सिंपली यहाँ पे वाइट की पोजीशन जो है काफ़ी अच्छी हो जाएगी। सो इसीलिए बिशप E2 के बाद यहाँ पे मैग्नस ने वो सोचा ही नहीं, उन्होंने खेला E4 ताकि नाइट के पास जो है E5 पे काफ़ी अच्छी जगह मिले, जहाँ पे वो आगे चल के माइट भी सम केसेस में D3 जा सकती है या फिर F3 जा सकती है। और यहाँ पे अगर आप बिशप कैप्चर h5 खेलते हो then night जो है E5 पे जाएगा विथ टेम्पो, क्योंकि अब मेरी थ्रेट है नाइट टू D3, जहाँ पे आपको जो है ऑलमोस्ट एक्शन देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से नाइट जो है किंग एंड क्वीन दोनों पे अटैक कर रही होगी। सो से बिशप टू E2, जहाँ पे आप F3 और D3 दोनों स्क्वायर कंट्रोल कर रहे हो, बट अब B5, सो से C capture B5, A capture B5। और यहाँ पे पोजीशन देख लो दोस्तों, यहाँ पे ऑलरेडी ए फाइल जो है वो ब्लैक के रुक के लिए ओपन हो चुकी है और सी फाइल पे ब्लैक का दूसरा रुक आ सकता है और इस तरह से व्हाइट के किंग के अगेंस्ट जो है काफ़ी लाइंस ऑलरेडी ओपन हो चुकी है। और आप यहाँ पे मेरा B5 का पॉन भी कैप्चर नहीं कर सकते हो, उसके काफ़ी रीज़न है। नंबर 1, अगर आप कैप्चर करते हो फिर भी वो तीसरी फाइल ओपन करके देगा और यहाँ पे बिशप से कैप्चर करोगे then आपका एक्शन चला जाएगा। नाइट टू D3 check, जहाँ पे आप बिशप से मारोगे तो जो है क्वीन जा रही है, क्योंकि बिशप जो है वो पिन है, और दूसरी ओर यहाँ पे नाइट ने जो है किंग और क्वीन दोनों पे फोर्क किया है, सो आपके लिए रुक कैप्चर्स D3 force हो जाएगा, जिस केस में मुझे जो है एक्शन मिल जाएगा कुछ इस तरह से। और अगर आप यहाँ पे नाइट कैप्चर्स ऑन B5 खेलते हो then दोस्तों रुक कैप्चर्स ऑन A2, और अब जो है व्हाइट के किंग के अगेंस्ट ब्लैक के पीसेस जो है वो काफ़ी बढ़िया एक्टिविटी दिखा रहे हैं, राइट। इसीलिए दोस्तों क्या हुआ कि बिशप कैप्चर्स ऑन h5 जो है वो गेम में नहीं खेला गया, बल्कि गेम में खेला गया e4 and bishop to d4, ताकि जब भी ये नाइट जो है e5 पे आए तब जो है आप उससे कैप्चर कर पाओ। और दोस्तों इस पोजीशन में अभी मैग्नस ने खेला बिशप टू f6, और अगर अब आप जो है बिशप कैप्चर्स ऑन h5 खेलते हो दोस्तों then ये नाइट टू e5 जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगा। यहाँ पे पॉइंट है कि अगर आप बिशप कैप्चर नाइट खेलते हो then bishop captures on knight, जहाँ पे ब्लैक के पास 2 बिशप एडवांटेज भी होगा और दूसरी ओर ब्लैक की क्वीन जो है वो a7 से अच्छी खासी एक्टिविटी भी होगी। मैं यहाँ पे आपको एक सिंपल लाइन दिखाता हूँ, उससे रुक h to g1। आपका पॉइंट है कि आप जो है ब्लैक के किंग की अगेंस्ट कुछ लाइन ओपन करना चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे g4 पे आपके पास पॉन ब्रेक है, but then queen a7, से g4, but अब जो ब्लैक है वो b5 खेल के वाइट के किंग के अगेंस्ट जो है लाइंस ओपन करने में कामयाब हो जाएगा। से जी कैप्चर्स ऑन f5 और अब बिशप कैप्चर्स ऑन f5। यहाँ पे पोजीशन देखिए दोस्तों क्लोजली कि जी फाइल है वो अभी क्लोज है, उसकी वजह से अभी जो है वो ब्लैक का किंग रिलेटिवली सेफ है और दूसरी ओर ये दोनों बिशप जो है वो ब्लैक के काफ़ी डेंजरस हो चुके हैं। यहाँ पे मेरी सबसे पहली थ्रेट है क्वीन कैप्चर ऑन f2 और उसके बाद सिंपली पॉन टू e3, जहाँ पे मेरा पॉन जो है वो भी डेंजर हो जाएगा और दूसरी ओर मेरा बिशप और एक क्वीन दोनों मिलके जो है चेकमेट की थ्रेट भी दे सकते हैं। और मेरा रुक जो है अगर c8 पे आ गया और c file open हो गई, then मैं बिशप कैप्चर्स जो है वो c3 खेल के उधर डबल पॉन करके भी वाइट के किंग के अगेंस्ट जो है कुछ लाइंस ओपन करने में कामयाब हो जाऊंगा। सो बेसिकली ये पोजीशन जो है वो ब्लैक के लिए खेलने में काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे अगर बिशप कैप्चर h5 और नाइट टू e5 के बाद अगर आप अब वापस जो है वो सिंपली बिशप टू e2 खेलते हो, आप जो है बिशप कैप्चर e5 नहीं खेलते हो, but then knight to d3 check, जहाँ पे बिशप कैप्चर d3 force, और अब जो है हम बिशप कैप्चर्स ऑन d4 खेलेंगे, जिस केस में आपको अपना बिशप मूव करना पड़ेगा और उसके बाद में बिशप कैप्चर्स ऑन f2 खेलेंगा, जहाँ पे पॉन्स जो है वो इक्वल हो जाएगा और उसके बाद भी है वो ब्लैक के पास 2 बिशप एडवांटेज रहेगा। और रिलेटिवली ब्लैक के लिए जो है यहाँ पे लाइंस ओपन करना काफ़ी ईजी है with this b5 move, right. So इसीलिए गेम में क्या हुआ दोस्तों, बिशप टू f6 के बाद एक्चुअली वाइट ने जो है वो बिशप कैप्चर्स ऑन f6 खेला और अब आया रुक कैप्चर्स ऑन f6। और अब दोस्तों अगर बिशप कैप्चर h5 आता है then again हम जो है सेम नाइट टू e5 जाएंगे, जहां पे बिशप टू e2 और अब जो है b5 खेलेंगे और सेम लाइन जो है वो कुछ इस तरह से कंटिन्यू होगी जो मैंने आपको पहले दिखाई थी, जहां पे ब्लैक के पास जो है वो वाइट के किंग के अगेंस्ट जो है इनिशिएटिव रह सकता है, राइट। सो गेम में क्या हुआ दोस्तों, रुक कैप्चर f6 और अब जो है क्वीन टू b6 खेला गया और ये मूव जो है स्पेशली प्रिवेंट करती है क्वीन a7 करके जो मैग्नस की क्वीन एक्टिवेट हो रही है उसको। सो यहाँ पे अब आया नाइट टू e5। ये मूव जो है वो बेसिकली बिशप कैप्चर h5 को भी स्टॉप कर रही है, क्योंकि अगर आप बिशप कैप्चर h5 खेलते हो then knight captures on c4 आपकी क्वीन पे अटैक है, क्वीन मूव होगी तो मैं b5 खेलूंगा और उस साइड जो है स्पेशली वाइट का किंग जिधर है उस साइड में जो है कुछ लाइंस ओपन करने में माइट भी कामयाब हो सकता हो, क्योंकि ऑलरेडी सी फाइल तो जो है वो ओपन हो ही चुकी है और मैं आगे चल के रुक को जो है c8 पे लाऊंगा, क्वीन टू c7 and मेरा प्लान होगा सिंपली b4 का। सो ये पोजीशन जो है वो ब्लैक के लिए खेलने में काफ़ी अच्छी है। सो नाइट टू e5 और आप जो है बिशप कैप्चर्स ऑन h5 नहीं मार सकते। और दूसरी ओर मैं प्लान कर रहा हूँ बिशप टू e8 जो कि आगे चल के Magnus Carlsen ने किया और उसके बाद नाइट जो है उसको d7 पे, ताकि आपकी क्वीन जो है b6 पे हट जाए और उसके बाद मैं b5 खेल के अपने पीसेस जो है उसको कुछ लाइफ दे सकता हूँ। I mean specially ये रुक जो है उसके बाद एक्टिव हो सकता है। सो अब आया किंग टू b1 And now bishop to E8, rook to D2। और दोस्तों इस पोजीशन में अब आया नाइट टू D7, queen पे अटैक है, सो क्वीन गई D4 पे और यहाँ पे अब आया क्वीन टू C7। सो आपने क्या किया कि जो है C file पे, जो कि हाफ ओपन फाइल है ब्लैक के पीसेस के लिए, उधर अपनी क्वीन प्लेस की और आगे चल के आप जो है पोजीशन के हिसाब से खेल सकते हो। अगर मौका मिलता है तो आप रुक C8 पे जा सकते हो एंड ये C4 pawn जो है उस पर प्रेशर बना सकते हो with this knight to E5, right. अब आया knight to D1, knight to E5 और अब नाइट टू E3। और दोस्तों इस पोजीशन में वाइट जो है अपनी नाइट F4 पे एस्टैब्लिश करना चाहता है, नाइट टू G2 और नाइट टू जो है F4 खेल के। सो यहाँ पे वीडियो पॉज करके सोचिए कि आपको क्या खेलना चाहिए। रेडी दोस्तों, अब आया F4 और इसलिए मैंने बोला था कि ये जो है प्लान्स कि आपको किस साइड खेलना है वो जो है पोजीशन के हिसाब से चेंज होते रहते हैं। यहाँ पे F4 खेलना काफ़ी ज़रूरी है और अब ब्लैक के पीसेस जो है वो सिंपली F5 से जो है अटैक शुरू करेंगे और यहाँ पे दोनों पे अटैक है। सो यहाँ पे अभी आपको जो है मारना फोर्स है। अगर आप इस पोजीशन में जो है नाइट टू जो है G2 खेलते हो बट then pawn push और आपका है पीस चला जाएगा। ऑल्दो आपका नाइट जो है F4 पे आएगा लेकिन फिर वो जो है इतना यूजफुल नहीं है क्योंकि सिंपली आप एक पीस डाउन हो रहे हो, राइट। सो F4 के बाद आया जी कैप्चर्स ऑन F4 और अब जो है rook captures on F4, rook to G1, rook को जो है हाफ ओपन फाइल पे ले आए और अब आया बिशप टू G6। और दोस्तों इस केस में अगर आप रुक कैप्चर्स ऑन F2 खेलते हो then queen captures जो है वो E4 possible है क्योंकि अब आप बिशप G6 नहीं खेल सकते क्योंकि रुक कैप्चर G6 आ रहा है। और दूसरी ओर रुक G1 के बाद अगर आप रुक कैप्चर्स ऑन H4 खेलते हो तो वो तो जो है और भी बैड हो जाएगा क्योंकि अब आ सकता है नाइट टू सिंपली F5 पे, जहाँ पे रुक पे भी अटैक है और रुक कैप्चर्स G7 जो है वो काफ़ी बड़ी थ्रेट है। सो रुक G1 के बाद मैग्नस ने यहाँ पे खेला बिशप टू G6 और ये काफ़ी बढ़िया मूव है और यहाँ पे वाइट के अभी जो सारे प्ले है वो स्टॉप कर रहा है। सो अभी हमारे थ्रेट हो सकती है might be rook capture H4, might be rook capture F2 और अगर नाइट मूव होती है तो हम जो है पॉन पुश करके भी खेल सकते हैं जहाँ पे हमें एक्शन मिलने का चांस है। सो बिशप G6 और गेम में खेला गया किंग टू B1। Simply इस डायगोनल में से अपना किंग जो है वो हटाया और अब आया रुक A to F8 और अब C5, rook captures on F2 और C5 में आप जो है सिंपली पॉन कैप्चर करके भी खेल सकते हो, I mean to say pawn capture C5 करके भी खेल सकते हो या फिर क्वीन कैप्चर C5 करके भी खेल सकते हो। बट यहाँ पे मैग्नस जो है उन्होंने प्रीफर किया रुक कैप्चर्स ऑन F2 और अब आया queen to C3, queen captures on C5। और दोस्तों क्वीन टू C3 से पहले आपको शायद ऐसा लग रहा होगा कि हम यहाँ पे पॉन कैप्चर्स कर सकते हो। दोस्तों आप कर सकते हो बट लेकिन queen captures on D6 and say rook to C2 but then rook captures on E2 जो है वो यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। पॉइंट ये है कि रुक कैप्चर्स ऑन E2 के बाद नाइट टू F3 simply रुक और क्वीन पे फोर्क कर रही है and say queen to D1 then knight capture G1 queen capture G1 और अब जो है रुक टू F3 जहाँ पे ब्लैक की पोजीशन है वो काफ़ी अच्छी है क्योंकि ब्लैक के सारे के सारे पीसेस है वो यहाँ पे काफ़ी एक्टिव है।
Right. So rook capture on f2 के बाद गेम में खेला गया क्वीन टू c3 और अब आया queen captures on c5, queen captures on c5 और अब पॉन कैप्चर्स ऑन c5। और यहाँ पे जो मैग्नस है उसके पास ऑलरेडी दो पॉन जो है वो एक्स्ट्रा है और वाइट का पॉन जो है यहाँ पे पास पॉन तो है d5 पे, वो लगता है डेंजरस बट एक्चुअली वो इतना डेंजरस कुछ है नहीं। गेम में क्या हुआ, वाइट ने सिंपली वो पॉन पुश किया d6 पे और अब आया किंग टू h7। वो काफ़ी यूजफुल मूव है क्योंकि आपका जब भी पॉन अगर प्रमोट भी होता है तो जो है यहाँ पे जब भी हम रुक कैप्चर d8 खेले तब रुक कैप्चर d8 जो है वो चेक नहीं होना चाहिए और उसके पीछे का एक लॉजिक है जो अभी आपका क्लियर हो जाएगा। अब आया d7 और अब नाइट टू f3 और इस पोजीशन में जो है वो वाइट ने रिजाइन कर दिया। पॉइंट ये है दोस्तों कि अभी जो नाइट है वो सिंपली दोनों रुक पे अटैक कर रही है और अगर आप बिशप कैप्चर f3 खेलते हो then simply rook captures on d2, जहाँ पे आपका पॉन जो है वो भी अंडर अटैक है, आपका बिशप जो है वो भी अंडर अटैक है और नेक्स्ट मूव में आपका d7 का पॉन जो है वो चला जाएगा और ब्लैक जो है उसके पास सिंपली 3 एक्स्ट्रा पॉन रहेंगे और एक्सचेंज एक्स्ट्रा, राइट। सो इसलिए पोजीशन जो है ब्लैक के लिए कंप्लीटली विनिंग है। और क्या हो सकता है यहाँ पे जब नाइट टू f3 आया, एक चीज़ और हो सकती है कि आप जो है क्वीन बनाओ और दोस्तों अब ये डिसाइड होगा कि क्यों किंग h7 जो है वो अच्छी मूव है। यहाँ पे आप जो है simply rook captures on queen खेल सकते हो और यहाँ पे पॉइंट ये है कि जब आप रुक कैप्चर ऑन d8 खेलोगे तब जो है वो चेक नहीं होगा। सो से रुक कैप्चर d8 और अब जो है रुक कैप्चर्स ऑन e2 और यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि वाइट के पास एक्स्ट्रा एक्सचेंज है, बट दोस्तों यहाँ पे नाइट भी अंडर अटैक है और रुक भी अंडर अटैक है और दोनों चीज़ आप सेव नहीं कर सकते हो। सो अगर आप रुक सेव करते हो तो नाइट चली जाएगी और से आप रुक सेव करते हो यहाँ पे d1 पे, then rook captures on simply e3 और देखिए ब्लैक जो है उसके पास एक एक्स्ट्रा पीस है और उसके पास 3 पॉन भी एक्स्ट्रा है और स्पेशली ये पॉन जो है वो काफ़ी डेंजरस ऑलरेडी है क्योंकि आपकी नाइट जो है f3 पे उसको क्वीनिंग स्क्वायर को भी कंट्रोल कर रही है। सो हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि नाइट टू f3 के बाद जो ब्लैक है वो सारे वेरिएशन में विन हो रहा था और इसीलिए वैन फॉरेस्ट ने जो है इस पोजीशन पे जो है वो रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का वीडियो? I hope मेरा वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।